2000 के नोट भारत में नवंबर 2016 में आरबीआई द्वारा जारी किए गए थे और 2018-19 वित्तीय वर्ष में आरबीआई ने इन्हें छापना बंद भी कर दिया। फिलहाल 2000 के नोट बाजार में चलते रहेंगे, लेकिन 23 सितंबर 2023 तक क्लीन नोट पॉलिसी के तहत किसी भी बैंक से एक्सचेंज करवाए जा सकते हैं। 23 मई 2023 से सभी बैंक में 2000 के नोट छोटे नोटों से बदलवाए जा सकते हैं और एक बार में अधिकतम बीस हज़ार रुपये एक्सचेंज हो सकेंगे। ऐसा इसलिए किया गया है ताकि बैंक कर्मचारी और सामान्य जनता को असुविधा ना हो। सभी बैंक को निर्देश हैं कि 2000 के नोट किसी भी ग्राहक को ना दिए जाएं और 23 मई 2023 से 30 सितंबर 2023 तक ही 2000 के नोट बदले जा सकेंगे। अब हम इस 2000 के नोट बंद होने या जिसे हम demonetisation ज़ीरो टू इसके पीछे की थियोरी को समझने की कोशिश करते हैं। लगभग पौने सात लाख करोड़ नोट 2018 तक प्रिंट हुए थे। आरबीआई ने पता लगाया कि लगभग साढ़े तीन लाख करोड़ ही प्रचलन में हैं। इसका मतलब साढ़े तीन लाख करोड़ 2000 के नोट काला धन बन चुके हैं। पिछले कई सालों से ED व अन्य एजेंसीज द्वारा छापेमारी में बड़ी मात्रा में 2000 के नोट बरामद किए जा रहे हैं। 2000 के नोट का इस्तेमाल money laundering और आतंकवाद के वित्त पोषण के लिए भी किया जा रहा है। एटीएम और बाजार में 2000 के नोट दिखाई नहीं देते हैं। एनएसआई के रिपोर्ट्स के अनुसार Pakistan, bangladesh और म्यांमार से 2000 के जाली नोट बड़ी संख्या में भारतीय बाजार में चलाए जा रहे हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि सभी प्रकार के आर्थिक अपराध में 2000 का नोट इस्तेमाल होता है और यही है काला धन। अब इस 2000 के नोट बंद होने, जिसे हम demonetisation पार्ट टू भी कह सकते हैं, से हम आप जैसे साधारण लोगों को कोई परेशानी नहीं होगी, क्योंकि सामान्य जनता के पास वैसे तो 2000 के नोट हैं ही नहीं, और यदि हैं भी तो वह आसानी से एक्सचेंज करवा लेगा। लेकिन जिन लोगों ने 2000 के नोट इकट्ठे कर रखे हैं, उनके लिए यह एकत्रित काला धन बैंक से बदलवाना वाकई जांच का विषय बनेगा। साथ ही 2000 के नकली नोट भी बैंक में तुरंत पकड़े जाएंगे और कानूनी कार्रवाई भी होगी। और यदि कोई 30 सितंबर 2023 के पहले अपने 2000 के नोट बैंक में जमा नहीं करते हैं तो 1 अक्टूबर से वे कागज़ के टुकड़े बन जाएंगे। भ्रष्टाचार पर शिकंजा कसने के लिए ही यह महत्वपूर्ण कदम उठाया गया है और सरकार के इस फैसले पर आपत्ति और नाराज़गी भी सिर्फ भ्रष्टाचारियों को ही होगी। हर ईमानदार व्यक्ति के लिए यह कदम सराहनीय है।